Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए इंडियन मार्केट तो साढ़े तीन बजे क्लोज हो जाती है, लेकिन शाम को AMERICAN MARKETS आपको बहुत बड़ा SIGNAL देती है और वो SIGNAL सुबह सुबह जब एशियन मार्केट ओपन होती है तो उस पर पहले असर पड़ता है और फिर जाके इंडियन मार्केट पे आता है। अब AMERICAN MARKETS की चाल को देखो और समझो, क्योंकि ग्लोबल फैक्टर के लिए यही एक ड्राइविंग फैक्टर है। DOW JONES आपको क्या SIGNAL दे रहा है, शेयर बाजार की चाल आपको समझ में आ जाएगी। चलिए देखते हैं क्या कुछ हो रहा है AMERICAN MARKETS में इस छोटे से वीडियो में। सीधे लेके चल रहा हूं आपको AMERICAN MARKET की तरफ। देखिए DOW JONES ऑलमोस्ट फ्लैट पड़ रहा है, किसी को कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि किधर को जाए। 58 पॉइंट अप है, लेकिन मैं इसको फ्लैट कहूंगा। NASDAQ माइनस में, S&P 500 माइनस में, तो पूरा का पूरा इस टाइम पे ऐसे एक ब्लैंक स्टेट में लोग पड़े हैं, किधर जाएं किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा। और उसी तरीके से अगर मैं यूरोपियन मार्केट की बात करूं तो ये भी आज की डेट में ना ऊपर ना नीचे, मतलब ऐसे इनडिसिसिव जोन में आ चुके हैं। या तो भाई इसके बाद नीचे धड़ल्ले से गिरने वाला मार्केट या फिर ऊपर जाने वाला है। ऊपर जाने के आसार कम लग रहे हैं क्योंकि भाई हालत आपको पता ही है, नीचे जाने के आसार बहुत ज़्यादा लग रहे हैं। अब देखिए ये तो आपने देखा, और CRUDE ऑयल के प्राइस आप देख सकते हो कि CRUDE ऑयल के प्राइसेस में अचानक देखिए डब्ल्यू टी आई CRUDE पाँच परसेंट उड़, उड़ चुका है। ब्रेंट CRUDE आठ के में इसमें भी तेजी देखने को मिल रही है। अब इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है वो देखिए, एशियन मार्केट सिंगापुर NIFTY 9263, मतलब आज 90 पॉइंट इसका फ्यूचर ऊपर ट्रेड कर रहा है अभी देखिए। और यही नहीं, आज की क्लोजिंग तो काफी कम थी NIFTY की, लेकिन इतने ऊपर ट्रेड कर रहा है। H D F C bank, I C I C I bank, इनमें भी थोड़ा सा तेजी देखने को मिल रही है। टाटा मोटर्स, इन्फोसिस, एडीआर, ये सारे एडीआर हैं जो अमेरिका में लिस्टेड है, इनमें भी पूरा का पूरा ग्रीन जा रहा है आज की डेट में सेगमेंट। तो तो ये आपने ओवरऑल यूएस मार्केट के हालात देखे। अभी भी फिर से मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए 43 पॉइंट DOW JONES अप है, लेकिन ऐसी इनडिसीजन, ये काफ़ी इनडिसीजन है। इसका मतलब शेयर जो मार्केट पहले नीचे गिरी थी, थोड़ा रिकवरी की कोशिश करी और वापस नीचे की तरफ आ रही है। मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे DOW JONES वापस नीचे की तरफ आने की कोशिश कर रहा है और NASDAQ ऑलरेडी 10-12 पॉइंट नीचे आ चुका है। अब NIFTY के हालात देखते हैं और वहां पर कोशिश करते हैं थोड़ा सा समझने की। देखिए आपने देखा किस तरीके से NIFTY धीरे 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 करके डाउन आती जा रही है। ये देखिए गैप अप क्रिएट हुआ, डाउन, गैप अप क्रिएट हुआ, डाउन। ये देखिए ये 8 मई, 11 मई, 12 मई, आज तो गैप डाउन क्रिएट हुआ, कोशिश करी गैप को फिल करने की, देखिए उसी लेवल से वापस रिजेक्ट हो गए, नीचे आ गए। लेकिन पॉजिटिव बात यह है कि सिंगापुर में NIFTY का जो फ्यूचर है वो अभी इससे 9209 का ये क्लोजिंग है, ये ऊपर ही ट्रेड हो रहा है, मतलब 50-60 पॉइंट इससे ऊपर ही ट्रेड हो रहा है, जो कि एक पॉजिटिव SIGNAL है। आज की डेट में अगर आप ओवरऑल देखोगे तो रिलायंस इंडस्ट्रीज ने सारा कबाड़ा कर दिया। रिलायंस इंडस्ट्रीज अकेले मार्केट को मैं कहूँगा, पहले तो धीरे धीरे बाकी स्टार्टिंग में और भी गिरे थे, लेकिन और रिकवर हुए, ये इतनी तेजी से रिकवर नहीं हो पाया, ये नीचे रहा, जिसकी वजह से मार्केट को नेगेटिव में क्लोज होना पड़ा। चलिए ये अपडेट था ग्लोबल मार्केट से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर मार्केट की चाल को भाई AMERICAN MARKET की नजर से भी जरा देखा कीजिए, सिंगापुर से भी देखा कीजिए। And thank you, thank you for watching the video.